हाय फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं Filmy Khichdi, मैं हूँ रूना आशीष और adhoori zindagi इस सीरीज़ में हम बात करने वाले हैं सिल्क स्मिता पर। उसके पहले मैं दो नाम लेना चाहती हूँ, एक है anupamapathak और दूसरा नाम है समीर। इन दोनों को आप टेलीविज़न industry में बहुत बार देख चुके होंगे। अनुपमा को आपने कई बार crimepetrol में देखा होगा। इन दोनों ने ही अपने घर में पंखे से लटक कर आत्महत्या कर ली है, यानी एक बार फिर से adhoori zindagi छोड़ कर गए हैं। खैर आगे बढ़ते हैं, adhoori zindagi में बात करने वाले हैं सिल्क स्मिता की। सिल्क स्मिता glamour के नाम पे बहुत बड़ा नाम थी। साउथ industry में ऐसी हालत थी कि हीरो से ज़्यादा उनकी पूछ परख हुआ करती थी। डेट्स अकॉर्डिंगली फिक्स की जाती थी कि कौन सा हीरो है हीरोइन मालूम नहीं, सिल्क के डेट्स मिल रही है या नहीं ये चेक किया जाता था। खैर जिस दिन उनकी मौत हुई ट्वेंटी सितंबर की बात कर रही हूँ, nineteen ninety six, it was date was twenty third September. Twenty third को सुबह सुबह उन्होंने फ़ोन किया अपने दोस्त को और कहा कि मुझसे मिलने आ जाओ। She was also dancer. She said कि बच्चे को स्कूल छोड़ कर आती हूँ। उन्होंने एक और कॉल किया अपने बहुत करीबी मित्र कहे जाते हैं रविचंद्रन को, और रविचंद्रन चूँकि उनके घर में कोई समारोह चल रहा था और फ़ोन भी बहुत रेंज में नहीं था या नेटवर्क का इशू था, उस समय तो नेटवर्क का इशू हुआ, हुआ करता था, इसलिए उन्होंने भी ध्यान नहीं दिया। इस दौरान जाने क्या हुआ, उन्हें अपने आप को फांसी लगा ली। बहुत बार बात हुई कि नहीं ये आत्महत्या है, किसी ने प्रेशराइज़ किया है, किसी ने उकसाया है, ये है वो है। बाद में चेन्नई पुलिस ने कह दिया कि उन्होंने आत्महत्या की है और पंखे से लटक कर आत्महत्या की है। फ्रेंड्स, अब यहाँ पर मेरे दिमाग में और कोई बात नहीं आती, रिवाइंड करके उनकी ज़िंदगी बताती हूँ। बहुत बचपन से बहुत ज़्यादा गरीबी देखी, फोर्थ क्लास तक पढ़ी, उसके बाद चौदह साल के पहले ही शादी हो गई थी। घर वाले और पति बहुत प्रताड़ित किया करते थे। चौदह साल की उम्र में छोड़कर भाग गई और ज़िंदगी तलाशने लगी। उसके बाद धीरे धीरे makeup artist, touch-up artist, side में खड़ी होने वाली ऐसे आर्टिस्ट के रोल निभाए और फिर अचानक से एक दिन इतनी फेमस बन गई जिस, जिस, जिस अपने आप को वो स्वीकार नहीं कर रही थी, अपनी देह को एक वरदान की तरह लोगों ने दिखाया और फेमस भी हुई। तो जहाँ खाने पीने मारने वाली बात होती थी, मारपीट की बात होती थी, वहाँ पर लोगों के आँखों पर, सराखों पर बैठी थी, राज करती थी। तो बहुत ज़्यादा दो अलग टेंजेंट हो गए थे। उसके बाद फिल्में बहुत चली, नाम भी बहुत हुआ, शादी हो गई। दूसरी शादी के बाद उन्होंने प्रोडक्शन में हाथ आजमाए, एक साथ दो फिल्में गई, दोनों फिल्में फ्लॉप। 1995-96 के आसपास अगर दो करोड़ का नुकसान हो तो बहुत बड़ा नुकसान होता था। आसपास घर वाले नहीं, आपको मेंटली सपोर्ट और स्ट्रॉन्ग करने के लिए पढ़ाई नहीं हुआ करती थी, education was not that good. उसके बाद दोस्त भी ज़्यादा नहीं हुआ करते थे और ऐसे में शराब, सारी चीज़ों ने मिलकर इस ज़िंदगी को adhoori zindagi बना दिया। फ्रेंड्स, मैं यहाँ पर बिल्कुल नहीं कहूँगी कि अनुपमा या आ, समीर या फिर सिल्क स्मिता को ये नहीं करना चाहिए, वो नहीं करना चाहिए। बस एक ही बात कहूँगी, ज़िंदगी इतनी दगाबाज तो नहीं हो सकती। आपको क्या लगता है लिखकर ज़रूर बताइएगा। जय हिंद।